अकबर बिर्बल की कहानी सबसे बड़ा हत्यार दोस्तो बादसाह अकबर कामकाच के अलावा भी कई चीजों के बारे में बिर्बल से बाच्चित किया करते थे ऐसे ही बठे बठे एक दिन बादसाह ने बिर्बल से पूछा की इस दुनिया में सबसे बड़ा हत्यार तुम्हारे हिसाब से कौन सा होता है इस बात के जवाब में बिर्बर ने कहा कि संसार में आद्म विश्वां से बड़ा हंथ्यार कुछ और नहीं हो सकता है यह बात अकबर के समझ में नहीं आई लेकिन फिर भी उन्होंने कुछ नहीं कहा उनके मन में हुआ की समय आने पर इस बात की परक की जाएगी कुछ दिनों बाद राज जमेक हाथी बेकाबू हो गया पता करने पर समझ आया कि वो पागर हो गया है उसे कर्मचारियों ने जंजीरों से जकर लिया था इसकी खबर जैसे ही बादसाह को पहुँची तो उन्होंने सीधे महावत से कहा कि जब भी तुम्हें बिर्बल आता दिखे तो हाथी की जंजीरों को खोल देना यह सुनकर महावत हैरान हो गया लेकिन बादसाह का आदेस था इसलिए सी जुगा कर चला गया अब अकबर ने बिर्बल को महावत के पाह जाने के लिए कहा महावत ने भी बादसाह के आदेस का पालन करते हुए बिर्बल को आते देख हाथी को जंजीरों से मुक्त कर दिया बिर्बल को इस बात की खबर नहीं थी कि इसलिए वो अराम से चर रहे थे तब ही उनकी नजा चिंगारते हुए हाथी पर पड़ी जैसे ही उन्होंने देखा कि हाथी उनकी हितरा पा रहा है वो कुछ समझ नहीं पाए कुछ ही देश में उनके दिमाग में हुआ कि बादसाह ने मेरी आत्म विस्वास वाली बात को परखने के लिए इस हाथी को मेरे पीछे चोनने का आदेश दिया होगा अब बिर्बल इधर उधर भागने की सोच रहे थे लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया सामने से हाथी आ रहा था और अगर बगर में भाग कर जाने की जगह नहीं थी इतने में हाथी बिर्बल के काफी करीब पहुँच गया तभी बिर्बल ने सामने एक कुट्टे को देखा और उसे टांगों से पकड़ कर हाथी की तरब फेंक दिया कुट्टे चिकते हुए हाथी से टकराया उसकी ऐसी चीखे सुनकर हाथी वापस उर्टी दिशा में भागने लगा कुछ ही देर में इस बारे में बास्साह अकपर को पता चला तब जाकर उन्होंने माना की आत्मी विश्वास ही मनुस्य का सबसे बड़ा हथियार है दोस्तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है की हर किसी की बात पर यूही भरोसा नहीं कर लेना चाहिए बात की जाच और पड़ा करना ज़रूरी है दूसरी सिखिया है की इंसान समय से पहले उम्मीद न छोड़े तो परसानी से बाहर निकला जा सकता है